Dear student, we have to discuss about the education for sustainable development. हम Education for Sustainable Development की बात कर रहे हैं, उसमें ECE के रोल की बात कर रहे हैं। इस ECE के रोल के अंदर जो है हम सस्टेनेबल गोल्स को कैसे अचीव कर रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं, और किस तरीके से वो सस्टेनेबल सोसाइटी में कन्वर्ट होगा हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। हमने अभी बात की लास्ट में गार्बेज के हवाले से, रिसाइकलिंग के हवाले से। अब देखिए कि इसके दो रोल हम प्ले कर रहे हैं। पहला रोल तो हम ये प्ले कर रहे हैं कि हमारे पास जो आलूदगी है वो ख़त्म हो रही है और हम उसको हम किसी इस्तेमाल के काबिल बना रहे हैं। दूसरे नंबर पे हम एक बिहेवियर भी डेवलप कर रहे हैं, और वो बिहेवियर हम क्या डेवलप कर रहे हैं, बच्चों के अंदर ये एक एटीट्यूड और ये बिहेवियर डेवलप कर रहे हैं कि वो किस तरीके से इन चीज़ों की कंजम्पशन के हवाले से उनकी एक सोच डेवलप हो रही है कि ये चीज़ जो हमें सिर्फ नज़र आ रही है कि ये गार्बेज है, ये गार्बेज को हम किस तरह यूटिलाइज़ कर सकते हैं। यानी दूसरे लफ्ज़ों में आप अगर बात कर लें, हमने बच्चे के अंदर एक क्रिएटिव थिंकिंग भी डेवलप कर दी है। कैसे कि बच्चे ने जब इस चीज़ को देखा सामने कि ये जो मुझे गार्बेज नज़र आ रहा था और मेरे स्कूल ने और मेरे टीचर ने मुझे कहा कि आप इस बॉक्स को लेकर आएँ, और मैं उस बॉक्स को जब लेकर आया, वो कुछ भी था, वो एक बॉक्स था, वो एक बॉटल थी, यूज्ड बॉटल थी, या वो कोई भी कोई चिप थी, कोई बैटरी थी, जो भी चीज़ उसने दी थी किसी भी हवाले से, वो जब मेरे सामने आई तो देखें मैं इसको मैंने इससे लर्न कैसे किया। उसके अंदर एक क्रिएटिविटी डेवलप हुई, और वो क्रिएटिविटी क्या डेवलप हुई, उसको ये भी समझ आया कि ये तमाम चीज़ें जो हमारी आम कपड़े हैं या हमारे फुटवेयर हैं, ये टेलीफोन्स हैं, सेल फोन्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, टेलीविजन्स हैं, ये कैमराज हैं, ये आम ज़िंदगी में जब इनकी लाइफ ख़त्म हो जाती है तो ये गार्बेज बन जाते हैं। अब हमने इस गार्बेज को बच्चों के नॉलेज को एक्सपीरियंस में कन्वर्ट करने के लिए इस गार्बेज को हमने स्कूल में लेके आए, इसी के लिए लेके आए। अब यहाँ पे हमने एट ए टाइम दो गोल अचीव किए हैं।
पहला गोल तो हमने ये अचीव किया कि हमने उस गार्बेज को लो कॉस्ट मटेरियल एलसीएम के कानून के तहत उसको हमने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस की इफ़ेक्टिवनेस में यूज़ किया और बच्चे का जो नॉलेज था वो एक्सपीरियंस में कन्वर्ट हुआ। एक तो हमने ये अचीव किया। दूसरे नंबर पे हमने उसके अंदर एक सोच भी डाल दी और वो सोच ये डाली कि कोई चीज़ दुनिया में ज़ाया होने वाली नहीं है। जिस चीज़ को आप वेस्ट मटेरियल समझ रहे हैं, जिस चीज़ को आप गार्बेज समझ रहे हैं, ये भी यूजेबल है और इसको हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं और ये बेहतर अंदाज में रोल प्ले कर सकता है आपके टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में। ये एक एग्जांपल उसके जहन में जब आएगी तो उसके अंदर एक क्रिएटिविटी डेवलप होगी कि दुनिया में कोई भी चीज़ जो एक वेस्ट है उसको हम बेहतर अंदाज में इस्तेमाल में कैसे बदल सकते हैं। अब ये जो सोच है ये आने वाली जो सस्टेनेबल सोसाइटी है उसके अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगी। और वो रोल कैसे प्ले करेगी कि दुनिया में उसको कोई भी चीज़ नकारा नज़र नहीं आएगी। हम जिसको इलेक्ट्रॉनिक गार्बेज कहते हैं, बैटरीज हैं, रेडियो एक्टिव चिप्स हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अब हमने इनके बारे में सोचना शुरू कर दिया है। हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि इनका जो गार्बेज है वो किस तरीके से वेस्ट को बेहतर बनाया जा सके। अब देखिए, प्लास्टिक की बात थी या किसी और चीज़ों की बात थी, हमने पहले वुड की बात की, प्लास्टिक की बात की, कपड़े की बात की, अब हम थोड़ा सा बैटरीज की या इनकी बात करते हैं। इनको भी हम यूँ समझ लें कि इनके अंदर भी हम वो रोल प्ले करवा सकते हैं बच्चों के अंदर, यानी ग्रेड वन टू थ्री के अंदर जाके जब बच्चे कुछ काम कर रहे हैं या साइंस के एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, तो वहाँ पे इन चीज़ों को जिनको हम कहते हैं कि ये इनका जो वेस्ट मटेरियल है, ये जो इनका गार्बेज है, ये हमारी सोसाइटी के लिए ख़तरनाक है कि किसी के अंदर तेज़ाब मौजूद है और वो हमारे लिए किस तरह नुकसानदेह हो सकता है और वो सोसाइटी के अंदर। अब जैसे मैं आपको एक आम सी एग्जांपल देना चाहूँ जिससे आपको पहले बड़ी वजाहत हो जाएगी। एक बैटरी है, वो नकारा हो गई है, हमने उसे उठा के गार्बेज में डाल दी है, वो गलती से किसी ऐसे गार्बेज में जा चली गई है जहाँ पे उसको बर्न किया जाना है। अगर खुदा ना खास्ता उस बर्निंग मटेरियल में वो चली गई है और आप अंदाज़ा करें कि जब उसको आग लगेगी तो वो कितना धमाका पैदा करेगी और कितना धमाका खेज़ मवाद होगा।
इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम सोचें, अब इसको एक और एंगल से देखते हैं कि वो बैटरी नकारा हो गई, हमने उसको अब वो यूज़ तो नहीं हो सकती, लेकिन हमने उसको टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का एक हिस्सा बना दिया। अब जहाँ पे हमें नई बैटरी लगा के बच्चों को समझाना था या उनको बताना था या उसका कोई मॉडल बनाना था, अब ये एक टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो गार्बेज हमारे पास आया है, इसको हमने थोड़ी सी बड़ी उम्र के जो बच्चे हैं, इसी की इब्तदाई उम्र या अर्ली प्राइमरी एजुकेशन के बच्चे ग्रेड वन टू थ्री तक के जो बच्चे हैं उनको भी हम शामिल कर सकते हैं। हम क्योंकि पार्टिकुलरली इसी की बात कर रहे हैं तो हम लिहाजा इसी से उसका स्टार्ट ले सकते हैं और फिर प्राइमरी एजुकेशन में जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम उनको एक इन्वायरमेंट में, फ्रेंडली इन्वायरमेंट के अंदर उसको रख के उसके जो हैज़र्ड्स हैं उनको ख़त्म करके, हैज़र्ड कैसे ख़त्म हो सकते हैं, यानी अगर उसके अंदर तेज़ाब डाला हुआ है तो तेज़ाब निकाल दें, उसकी जो चीज़ें ख़राब हैं उनको थोड़ा सा क्लीन कर दें। तो वो एक हमारे जो हम एक मॉडल बना हुआ लेके आएंगे और उसकी जो कॉस्ट हमारे पास पेश करने होगी, उससे वो एक बेहतर रोल प्ले करेगा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में, क्योंकि वो ओरिजिनल जी प्रोडक्ट है हमारे पास। उसके जो हैज़र्ड्स हैं उनको आप मिनिमाइज़ कर दें। यानी अगर कोई ऐसी चिप है जिसके अंदर रेडियो एक्टिविटी वेव्स आ रही हैं, वहाँ पे हमें कोई ख़तरा है तो उसको आप ख़त्म कर दें। जैसे हमने बैटरी की बात की है कि उसके अंदर तेज़ाब है, एसिड है, और एसिड जो है वो बच्चों को एक्सपीरियंस करने में ख़तरनाक ख़तरनाक हो सकता है, तो आप एसिड को रिमूव कर दें। तो अब ये जो उसकी यूटिलिटी हो गई है, ये जो उसकी यूज़फुलनेस है, इसने बुनियादी तौर पे दो रोल प्ले की हैं। एक तो वो जो इलेक्ट्रॉनिक का गार्बेज है और जिसके अंदर हमारे ख़तरात बहुत ज़्यादा हैं, हमने उसको ना सिर्फ यूज़फुल बनाया, यूज़फुल बनाने के बाद हमने अपने टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस को जो है उसकी इफ़ेक्टिवनेस को इनके ज़रिए एनहांस कर लिया।